भैया सभी भैया ते राम राम है। भैया आज की वीडियो होने वाली है यह गाड़ी के बारे में, यू है रेनॉल्ट की क्विड। या को होएगा कंप्लीट रिव्यू, और रिव्यू भी ऐसा ना होएगा, या गाड़ी अब हम चलाएंगे तकरीबन 1500 किलोमीटर बल्लभगढ़ फरीदाबाद ते वैष्णो देवी, माता वैष्णो देवी, और आनो जानो भैया जाते। तो ये तीन चार दिन में तकरीबन 1500 किलोमीटर चलेगी गाड़ी। तो या के बारे में कहा पॉजिटिव है कहा नेगेटिव है वो रास्ते में चलते चलते बताते रहेंगे भैया। तो यू क्विड का जो फेस लिफ्ट आ रहा हो अभी, यू मॉडल भैया, और यू गाड़ी चली अभी पंद्रह हज़ार। और बाकी इंजन की आवाज़ तो तुम्हें पता ही है भैया कैसा करे करे डीजल गाड़ी इनकी रोज आवाज़ करे करे, जैसे डीजल गाड़ी हो एक बार का तो कहीं पता ना हो ना तो वो भी कंफ्यूज है जावे कि सच में डीजल गाड़ी है। अभी आप मीटर में रीडिंग देख रहे होंगे भैया, जैसे कि पंद्रह हज़ार छः सौ तिरपन किलोमीटर चली है। तो भैया अभी चल रहे हैं, वीडियो कर रहे हैं स्टार्ट, और यह गाड़ी को कर रहे हैं रिव्यू कंप्लीट। चलाने के बाद ही बताऊंगा कैसी है कैसी ना है भैया, लेनी चाहिए या यू गाड़ी तो मैं ना लेनी चाहिए। तो भैया अभी तो मैं यहाँ सवारी तो एक भी ना दिख रही, पर अभी थोड़ी देर में ना पूरी भरने वाली है, तो ये गाड़ी कंप्लीट लोड के गल जाएगी और विद लगेज। तो यह गाड़ी ले जाने को मतलब यूँ ही है, मेन रीज़न कि या को पॉजिटिव नेगेटिव पहाड़न पे कैसी चले और कैसी परफॉर्मेंस दे है, तो सबरी या के बारे में बात रहेंगी। जो ना है कि मैं यहाँ सीधे रोड पे और खाली बैठ के चला के दिखा दूँ भैया यू ऐसी चल रही है और जो फलानो ढिकानो, तो ऐसा कुछ ना है भैया, कंप्लीट या को रिव्यू दिए जाएगा, मतलब कैसी परफॉर्म कर रही है हिल्स पे और लॉन्ग रूट पे क्या एवरेज वगैरह है। तो बाकी अलग वीडियो बनाएंगे, माइलेज कितना दे यू टैंक टू टैंक वह वीडियो अलग देखियो। तो यहाँ में हम गाड़ी के बारे में बात करेंगे। तो भैया सभी अभी फिर ते राम राम, थोड़ी देर में मिलेंगे। जय माता वैष्णो देवी की। पानीपत पहुंचने वाले हैं भाई, ये अपना के एम पी एक्सप्रेस वे है।
गाड़ी की चलने की बात करें तो अस्सी नब्बे की स्पीड पे तो गाड़ी स्टेबल है और बढ़िया चले है रोड पे चिपक के, और नब्बे की स्पीड के ऊपर गाड़ी स्टेबल ना है कतई भी।
चल रहे भाई गाड़ी अभी तो चलाने में दिक्कत ना है, पर सॉकर थोड़े से भाई आके लचीलोपन ज़्यादा है, जंप ज़्यादा करे गाड़ी। बाकी अभी हाईवे के हिसाब से तो ठीक चल रही है, अस्सी नब्बे की स्पीड पे ही चला रहे हैं, क्या तेज चला भी ना रहे हैं यार। भाई साहब अभी रुके हैं, ये है अपना मुरथल ढाबा।
तो अभी सुबह की चाय वगैरह के लिए, क्योंकि सुबह चार बजे के निकले हैं और ये है अपनी क्विड।
तो भाइयों अब करते हैं इस गाड़ी के बारे में बात। अगर कोई भैया या गाड़ी लेना चाह रहा हो और सोच रहा है लेने के बारे में, तो पहली बात तो ये भैया अगर आपकी फैमिली छोटी है तो यह गाड़ी के बारे में आप सोचियो, नहीं तो यह गाड़ी भूल जाइयो। अगर आपकी फैमिली में आप और मियाँ बीबी या एक दो छोटे छोटे बच्चे हैं तो यह गाड़ी के बारे में सोचियो, और नहीं तो फैमिली में अगर तीन चार पाँच बंदे बड़े हैं, मेंबर बड़े हैं, पाँच मेंबर बड़े हैं, तो यह गाड़ी के बारे में झूठी के भी मत सोच लीजिए। पचास सौ किलोमीटर के सफ़र पर तो तुम मैनेज कर लोगे, या तो ज़्यादा ऊपर को जैसे तुम सफ़र करोगे तो भैया रुआ देगी कतई। अगर हाइट आपकी पाँच सात पाँच आठ है तो भी चल जाएगा, पर जैसे ही आप सौ किलोमीटर से ज़्यादा जाओगे स्पेस ना है गाड़ी में, मतलब पाँच बंदे की कहने के लायक है कि वो फाइव सीटर है, पर पाँच जने इनके हिसाब से कतई भी ना है। पाम आगे सीटन में घुसेंगे, कंधान ते तुम गुथोगे आपस में और गाड़ी चलेगी दब के। इंजन 800 सीसी है, लोड बढ़ जाएगा। तो जैसे ही आप एक्सीलेटर देने की कोशिश करोगे साठ की स्पीड पे पाँचवें गियर में, तो गाड़ी ऐसे चलेगी जैसे मतलब साठ से इकसठ होने में बासठ होने में भी टाइम लेगा। तो आप क्या करना पड़ेगा, सीधा सिंपल तरीका है, पाँच ते तीसरे गियर में गाड़ी लानी पड़ेगी और झट खींचना पड़ेगा, तो वहीं इस आके एवरेज ख़त्म हो जाएगी। वैसे तो आप नॉर्मली चलाओगे पहले गियर में, दूसरे गियर में, तीसरे गियर में टाइम हिसाब से बदलते रहोगे तो ये बीस से तेईस के बीच में एवरेज निकाल देगी और अस्सी पे एक बार पहुंच जाएगी, अस्सी नब्बे पे आप चलाओ या तो बढ़िया चलेगी और एवरेज भी बढ़िया देगी। पर जैसे ही आप यह सोचोगे कि ओवरटेक करने के लिए साठ की स्पीड पर पाँचवें गियर लगा रखो और तुम ओवरटेक करना हो, एक गेलिया गाड़ी निकाल लेंगे तुम मतलब पंजो देके, तो ऐसा ना होगा, आप सीधो पाँचवें से तीसरे गियर में आना पड़ेगा, जब ये थोड़ी सी भगेगी, थोड़ी भगेगी, ज़्यादा ना भगेगी। पर अगर भैया आपको परिवार छोटो है और घर में एक दो छोटे बालक हैं तो यह गाड़ी में पावर टू वेस्ट वेट रेशियो जो रह रहा है वो ठीक है, जब यहाँ में कोई दिक्कत ना आएगी। पर यहाँ में जैसे ही वेट बढ़ जाएगा ओवर, जब लोड में चले तभी वो दिक्कत करे, मतलब दो बड़े हैं और बालक हैं, तो आप यह गाड़ी के बारे में सोच लीजिए। नहीं तो यू गाड़ी फिर पहाड़न पे, जैसा भी आप देख रहे हो वीडियो में, यू पहाड़न पे चल रही है। यहाँ मतलब यू ऐसा सत्तर की स्पीड में भी चल रही है ना पाँचवें गियर में और चढ़ाई आगे, तो भी यहाँ पे पंजे रखने थे, तो अभी आपको मीटर पूरा पंजो दबाने के बाद भी ऊपर करना पड़ेगा, सत्तर से इकहत्तर ना है रही है, सत्तर से अड़सठ है जाएगी उल्टी, पर इकहत्तर न होएगी। फिर यहाँ में भी वही तरीका है, सीधो और तीसरे गियर में आओ फिर यहाँ खींचो, मतलब यू सत्तर की स्पीड पे भी चढ़ाई पे और फुल वेट में लोड में तो आगे के ना बढ़ रही। बाकी गाड़ी अस्सी नब्बे पे जैसे तुम चलाओगे पूरी स्टेबल है, मतलब पर नब्बे ते जैसे आप ऊपर जाओगे सौ सौ कूदती गाड़ी कतई कंट्रोल ना रहे, अपनी मर्जी ती चले जो समझो। पर हाँ यू है कि आप छोटी फैमिली, छोटो परिवार है तो यह गाड़ी के बारे में सोच लीजिए। नहीं तो अब करें या कि दूसरा जो कंपटीशन है मारुति अल्टो 800, वहाँ के मुकाबले इंजन नॉइजी है, इंजन में हमें वाइब्रेशन है, मतलब इतना रिफाइंड ना है जितना वो है। दूसरी बात करें मैं कि गियर बॉक्स की, गियर हार्ड है भैया, साफ बता रहा हूँ। आप मारुति की गाड़ी जैसे अल्टो में कंपेयर करोगे, वह उंगली ते कट कट चेंज है में, या में तुम्हें पता चलेगी गियर चेंज है रहे वे थोड़े से हार्ड जो स्टिफनेस रही करे, बाकी ज़रूर पता चलेगी। अब सस्पेंशन या के लचीलो मतलब उबड़ खाबड़न पे चलाओगे वह हिसाब से तो बढ़िया है, दचकी बचकी न मैनेज कर लेंगे। पर जैसे तेज़ स्पीड पे चलाएंगे ना तो वो जब अस्सी नब्बे की स्पीड पे और रोड पे आ जावे बीच में बबलिंग, तो गाड़ी जंप सो करे, तो वह हिसाब भी देख लीजिए। और जो या की सबसे बड़ी दिक्कत वो कहा लगी, जैसे अभी गाड़ी लोड में है, आप जैसे कि वीडियो में देख रहे हो, तो या को पीछे देखने को जो शीशो देख रहे हैं ना, रियर व्यू मिरर अंदर वारो भाई, हम बाकी बात कर रहे हैं जो अंदर देख रहे हैं। तो जैसे ये लोड में है तो ये पीछे ते पूरी दब रही है, पूरी दबने ते क्या होएगा उस शीशे को जो व्यू है ना, क्योंकि वो गाड़ी पीछे ते दबी हुई है, तो वह कितनी ऊपर के कर लीजिए, जितना ऊपर करोगे जब छत दिखने लगेगी। और वह वह गिलास के अनुसार सेट करोगे, जो पीछे को जो शीशो है, रियर व्यू मिरर है, जो पीछे को जो गिलास है वह के हिसाब से सेट करोगे तो ये रोड ही दिखाएगी। मतलब बीस तीस मीटर चालीस मीटर के पीछे कोई गाड़ी आ रही है वह ना दिखाएगी, रोड ही दिखाएगी। वो आप देखना पड़ेगा, अगर पीछे तो कोई गाड़ी आ रही है वह देखने के लिए तो मैं साइड मिरर जो देख रहे हैं राइट और लेफ्ट वाले, उनको ही सहारा लेना पड़ेगा लोड में, तो नहीं तो गाड़ी पीछे से दब गई तो रोड ही दिखाएगी। पीछे आपको सीट सो जो देख रहे देखने को सेंटर वारो अंदर वारो, तो वह तो पीछे कुछ भी ना दिखेगा आप, गाड़ी लोड में रहेगी तो, क्योंकि सौकर आपने अभी देखा कैसे दब रही गाड़ी, तो वह हिसाब है भी देख लीजिए भैया। अब बात करें या कि अगर ये गाड़ी तुम्हें लेनी है तो क्यों लेनी चाहिए भैया। जैसे यहाँ का कंपटीशन है अल्टो, अल्टो में मैं और जो मेरे साथ बैठे रिश्तेदार, अगर हम दोनों बैठेंगे तो हमारे कंधा टकरा में, और यह गाड़ी में हम दोनों के बीच में अच्छा स्पेस हो, अच्छा गैप हो, तो अल्टो ते तो ज़्यादा स्पेस है यहाँ में। पहलो पॉइंट तो यू है, अल्टो ते कंपेयर करेंगे तो बात बहुत बढ़िया स्पेस है, डिग्गी भी बड़ी है अल्टो 800 ते, और अंदर हमारे कंधान में बढ़िया गैप हो। मतलब अल-, अल्टो में बैठे हैं तो हमारे कंधा आपस में टकरा में, और यहाँ में अल्टो के मुकाबले बढ़िया स्पेस है। पहली बात तो यू। अब करें दूसरी बात, अगर रात में आप कार ड्राइव कर रहे हो तो रात में चला रहे हो तो जो कि हेडलाइट है ना, बाकी जो रोशनी है रोड पे, जो बाकी मतलब ब्राइटनेस है, वो अल्टो ते कहीं बढ़िया है। मतलब पूरा विजुअल रहे रोड, आप वह अपने हिसाब से ऊपर नीचे एडजस्ट करके वह चलाओ भैया। मतलब रोड पे विजिबिलिटी बहुत बढ़िया है अल्टो के कंपैरिजन में, क्योंकि अल्टो मैंने रखी है, मैंने चलाई भी है, तो वह हिसाब से मैं बता रहा हूँ। पर बाकी वह टाइम तक मैंने यूट्यूब पे यू वीडियो बनाने को काम ना करो चलो भैया, यू अभी करो है तो कई दिन वाको भी करेंगे तो बाकी भी वीडियो वीडियो दिखाएंगे। तो अब करें तीसरे पॉइंट पे बात। तीसरे पॉइंट है भैया या को जो आगे की सीट है ना, पीछे तो मैं बैठो ना हो, आगे की जो फ्रंट सीट है मारुति अल्टो 800, अल्टो के टेन और मैं यहाँ मैं ले रहा हूँ सेलेरियो को भी नाम। सेलेरियो की जो सीट है ना, आप अल्टो तो छोड़ो, सेलेरियो की जो सीट है ना उनते कहीं ज़्यादा कंफर्टेबल या की फ्रंट सीट है। मतलब उनमें बैक सपोर्ट, थाई सपोर्ट और साइड में तो जो बकेट सीट की सी फीलिंग ना आवे, मतलब घुस के बैठो आप यहाँ में। जबकि सेलेरियो, अल्टो, अल्टो के टेन में सीट छोटी सी लगेंगे तो मैं साइड में कोई सपोर्ट ना है, और बैक में जो पीछे कमर पे बैक सपोर्ट जहाँ वो लिख रहे हैं, मैंने जब वो गाड़ी चलाई तो उनमें बैक पेन होने लगे। या गाड़ी में वो कहीं भी पूरे रास्ते में बैक पेन की दिक्कत ना हुई, ना मैंने कोई स्प्रे वगैरह मूव की ज़रूरत पड़ी वो यूज़ करने का नहीं है। तो वह हिसाब से तो सीट जो कंफर्ट है उनके मुकाबले तो मैं सेलेरियो तक को भी नाम ले रहा हूँ, क्योंकि वो या तो बड़े सेगमेंट में आवे तो या की सीट मारुति की इन तीनों चारों गाड़ी ते तो बढ़िया है। तो अगर आपकी फैमिली भैया परिवार छोटो है तो आप यह गाड़ी लेके बेशक लद्दाख भी चले जाओ तो कोई दिक्कत ना आएगी। पर मेन जो ये है परिवार मतलब गाड़ी में वेट ना होना चाहिए, यू दबेगी ना तो रियर व्यू मिरर पीछे को भी ठीक रहेगा, पीछे विजिबिलिटी ठीक रहेगी और स्पेस जो है वह सब पर अल्टो ते तो कहीं बेटर मतलब स्पेस है। अल्टो में अगर जाए हिसाब से हम यहाँ में गए हैं, अल्टो में तो सोच भी ना सको कि तुम बैठ सको, पर यह गाड़ी तो हम पंद्रह सौ किलोमीटर को ट्रिप कर लियो है। पंद्रह सौ में तो हज़ार किलोमीटर मैंने तकरीबन मैंने चलाई है, बाकी हमारे रिश्तेदार ने ड्राइव करी। तो हज़ार किलोमीटर में तो भैया कोई भी गाड़ी चलाएगा या गाड़ी चलानी आवे, जो ना कोई नयो नयो पायलट बनो नयो नयो तैरा है वो तो ना बता सके, बाकी नहीं तो सब गाड़ी बढ़िया है। पर जो बहुत टाइम से चला रहा हो कोई, मैं दस बारह साल पंद्रह साल से गाड़ी चला रहा हूँ भैया, तो वह हिसाब से तो मैं तो पाँच सौ किलोमीटर में बता सकूँ, पर या मैं कंप्लीट मैंने ये कोई पहले चलाई नहीं, तो हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद रिव्यू है। तो भाइयों या वीडियो को करें यहीं पर एंड। अगर भाई वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो और तुम्हारे काम की हो तो कृपया चैनल सब्सक्राइब और वीडियो लाइक एंड शेयर करियो। धन्यवाद। जय माता दी। राम राम सभी भाई अंते।